नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारे इस YouTube चैनल में आए आज हम सब जानते हैं कंटोला के फायदे और नुकसान के बारे में कंटोला एक सबजी है जो आम तोर पर मौनसून के मोसम में भारतिय वजारों में देखी जाती है इसमें कहीं स्वास्तलाब होते हैं और यही वज़ा है कि भारती उप महादवीब के अलावा इसकी खेती दुनिया बर में शुरू हो गई है इसे तिसलेल, काकरोल, कांकरो इत्यादी नाम से भी जाना जाता है इसकी मुख्य रूप से भारत के परवती शेत्रों में खेती की जाती है इसकी बेल का जीवनकाल तीन से चार महीने का होता है कंटोला का वनस्पतिय नाम मौर्मोडी का चरंशिया है जो कुकर विदेशी जाती का एक पोदा है अंग्रेजी में इसे स्पाइनी गार्ड और डीजल गार्ड कहा जाता है कंटोला देखने में करेले के समान होता है लेकिन साइज में करेले से छोटा होता है आई अब हम सब जानते हैं कि कंटोला के क्या फाइदे होते हैं दोस्तों इसमें भारी मात्रह में एंटि-अक्सिडेंट्स होते जो कि हमारे शरीर को साफ करने में बहुत ही जाद airport करते हैं जेहरे पर ये बहुत ही जाद है गलो लाता अगर आपक इसका daily business सेवन करते हैं जिनको Kalistrol की समस्या रहती है उनके लिए भी बहुत ही जादा अच्छा होता है कंटोला का सेवन करना कंटोला high blood pressure patients के लिए भी बहुत ही जादा अच्छा माना जाता है इसके अलावा जिनको अर्थराइटिस की प्रॉब्लम है, जोडों में दर्द राता है, गुट्नों में दर्द राता है, उनके लिए भी बहुती जादा अच्छा होता है कंटोला का सेवन करना दोस्तों, I hope कि आपको कंटोला के फायदों के बारे में पता चला होगा और आप लोगा आज सेवन करना शुरू कर देंगे अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज लाइक कर दें, अपने मित्रों के साथ शेयर कर दें और हमारी यूटीब चैनल को सुस्क्राइब करना बिल्कुल भी न भूलें अगर आपके कुछ सुजाव है तो नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं तरने वाद दूस्टों आपके दें शूब